हेले व्रीवान वालकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल कैसे हैं आप सब आप सब आप सब बहुत ज़्याद अच्छे होंगे आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं लैकमी 925 का स्किन स्टाइलिस्ट कलेक्शन सी सी क्रीम हाज यह पहले भी सी सी क्रीम लैकमी का आता था बट अभी जो है यह 2024 में रिलाउंच किया गया है विद न्यू पैकेजिंग और काफी चीज़े हैं उसमें तो क्या-क्या है मतलब वैसे ही क्रीम है या मतलब पुरानी व cycle, छाहिए फटा फट से वीडियो मतलब करते हैं और भी स्टापी उड़े पकेजिंग में तो अब trina खुकूर आ रहे हैं पुराने रिलाउंच होकर उनमे ह्याहां पर अपको लिग जाएगा तो इस तरह कि कुछ आपको पैकेजिंग में यह अला प्रोडक्ट मिलता है यहां लिखा हुआ है लैक में 925 इसकिन स्टाइलिस्ट क्लेक्शन CC क्रीम कॉंप्लेक्शन केर क्रीम क्रीम और इसमें SPF 30 PA++ है तो यह मेकप के लुक के साथ साथ में आपको स्कीन केर का कॉल्टी भी प्रवाइड करते हैं तो इसमें SPF 30 भी है तो इनकेस अगर आप SPF अपने लगाना भूल जाते हैं किसी कारण वश तो आप ने अगर इसको लगा है तो बिल्कुल भी चिंता की बात नहीं है ऐसा इनका क्लेम है तो शो स्टॉपिंग हुआ है अगर करें से ऊफरापन तो चनल से करण और सबस्क्राइब शुक्त करने लेगा है और अभी कौण्टी यहां अभी ईजया है कौण्ट आपको इसग्पर आपको आपको बात करों की विए अगर के पैकजिंग आपको यहां पर यहांपर इसकी कुछ इस तरह से थी परी वागेजिंग होदी ती उसका गहां होजी करी से तरह की यहां से टल में इसand प्रिक्रों से लिखी यां तो कशुक्छ ज़ीह देखने में इक्सिपसा लग रहा है कि यह क्रीमें आपको यहां से देखने में मिलती है ओके तो यह जो क्रीम है यह गेट रेंप रेड़ी विद ब्लेंड ऑफ स्किन केर एंड मेकप यह जैसे कि मैं आपको बताया था इसमें आपको स्किन केर और मेकप दोनों की क्वाल्टी मिलेगी यह बहुत अच्छा फाउंडेशन है और यह आपके स्किन को कंसील करता है औ और रेड़ी लुक लाइक और 10 फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग तो अगर आप इसको मॉर्निंग में यूज करते हैं तो मॉर्निंग टू इवनिंग अच्छे से आपके स्किन पर यह सेट रहता है और वर्क करता है ऐसा इनका यहां पर कहना है और यह जो है यह बहुत ह आराम से आप अपने हैंड के साथ में इसको ब्लेंड कर सकते हो इसमें मतलब किसी भी ब्लेंडर और सब चीज की जरूरत नहीं है और फ्लॉलस फिनिश आपको ही प्रॉइड करता है इंग्रीडियंट लिस्ट के अगर मैं बात करूं यहां पर आपको इसकी इंग्रीडियं ही और तो कि आहिए कर सकते हैं ओकए यह तो इसका आउंटर पेक हो गया शेड केया मैं बात करूं та को इसके सिक्ष्ट अविलेबल करवाए गया है इसमें और पुरानी वाली रोटि इस थी श्कयार का छार्ट यहां पर दिया हुआ था जैस modal फिया है जीरोऊ वन भी शेर बेज और फिर 1A फ्रेप, 02 अनी, 03 ब्रॉंज, 3A कारमल, 04 आमंड तो इस तरह के शेड हैं मेरे पास में जो शेड है वह है 01 बेज और अभी ज्यादातर मार्केट में 01 बेज ही अविलेबल है और धीरे-धीरे करके सारे शेड अविलेबल हो जाएंगे अब याचिवा कि अगरी बात करऊ तो आपको यह ऑन-lijn में मिर जाएगा को इसका कुछ इस तरह से टेशो देखने को मिलेगा और ये बेज शेड जो होता है वो किसी भी शेड में हो मतलब पॉंडेशन में और कहीं भी हो मेरे सकीन पर काफ़ी अच्छे से जाता है तो आप देख सकते हैं अगर आप तो बेज शेड आपके उपर भी जाएगा और बहुत जादा जो फेर होते हैं तो सबके लिए मतलब अलगा लगा इसकिन टोन है तो कुछ इस तरह का वाइट थोड़ा से लग रहा है आपको तो कुछ इस तरह से जाएगा मैं आपको फेस पे भी लगा करके दिखा देती हूं कि यह कैसा लगने वाला है विकर समय मैंने फे सब्सक्राइब करके दिखा हूं और हैंड से ही मैं ब्लेंड कर रही हूं क्योंकि यह डेली स्किन केर में लोग यूज करते हैं पांडेशन जो लोग नहीं यूज करना चाहते हैं तो इसको आराम से यूज कर सकते हैं तो डेली में जो कोई यूज करता है तो हाथ से ही यू करना है मतलब थोड़ाजा डीशिकल्ट हो जाता है तो आप देख सकते हो इससाइड वाली जासी जग रही है तो आप लिछ एक मुझे तो आप डिफरेंस देख सकते हो इसको लगाने के बाद में आपकी स्कीन कैसी लगने वाली है तो मैं दूसरे साइट पर भी इसको अप्लाई कर लेती हूँ और मुझे जो है सीसी क्रीम को लगाना उतना ज्यादा पसंद नहीं है परस्नली बैट यह वाली जो सीसी क्रीम में मुझे काफे अच्छी लगी और इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा ही अमांट अप्लाई कर रहे हूँ और यह धीरे-धीरे इसकिन पर सेट होता है मतलब तुरंट लगाएंगे तो देखिए इस तरह के लगेगा बट धीरे-धीरे सेट होतने लगता है न तो इसकिन डूई सी लगने लग जाती है तो कुछ इस तरह का आपको इसकिन देखने को मिलता है इसको अप्लाई करने के बाद में ओवराल यह वाली जो क्रीम है यह वाली जो लेकमे सीसी क्रीम है यह पुरानी वाली लेकमे सीसी क्रीम की तरह ही है तो अगर आपके पास पुरानी वाली है तो आप पहले उसको यू तो जो शेड आप उस वाली में लगाते थे वही शेड आप इसमें भी पर्चेस कर सकते हो कोई डिफरेंस नहीं है और दोनों सेम है आई थिंग बस पैकेजिंग इनलों ने चेंज करी है और उसको रिलाउंच किया है बस पर्चेस करना चाहते हैं तो डेफिनेटली पर्चेस फ्रैमिली के साथ में और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कर लिजेगा जिससे कि आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें और आप सबसे पहले मेरे चैनल पर आ सकें अब मैं मिलती हूं आपसे नए वीडियो के साथ मैं रब तक लिए बाबाए